Hi Everyone, पिछले part के इंदर हमने दिखा था, प्लासंटा की अबनॉमाल्टीस की बारे में, और इस part के इंदर हम देखेंगे, कौड अबनॉमाल्टीस की बारे में, लेकिन इससे पहले हम लाए हैं आपके लिए Nursing Lecture आप और इस आप का लिंक इस वीडियो के description box के इंदर आपको मिल प्रीमियम चैट जो कि आप लोग के लिए है बिल्कुल फ्री जिसमें आप अपनी क्वेरीज को या फिर अपने जो भी डाउट्स हैं उसे सीधा मुझसे पूछ सकते हैं तो इसे डाउन्लोड करना ना बुलें तो यहां पर हम देखेंगे कॉर्ड अबनोमेल्टीज के बारे हैं अबनोमेल्टीज on the basis of their insertion कॉर्ड का से insert होती है उन में कौन सी अबनोमेल्टी होती है वैसल की नंबर के basis पे कौन सी अबनोमेल्टीज होती है और लेंथ के basis पे कॉर्ड अबनोमेल्टीज कौन सी होती है तो सबसे पहले हम देखेंगे abnormalities on the basis of chord insertion. So, chord insertion basis पे primarily two type of abnormalities देखने को मिलती हैं, one is battle door and the another one is valamintus insertion of chord. क्या होता है इन के अंदर? First is battle door placenta, सब से पहले हम दिखते हैं, chord insertion. Chord insertion normally कैसा होता है? यहाँ पे है placenta. So, normally जो chord होती है, यह chord कहां से insert होती है? Choronic plate के center या near center से, like this. आपको पता ही है, पिछली वीडियो में मैं आप लोगों से discuss कर चुकी हूँ. Placenta की दो plates होती है, जो की fetus की तरफ है, वो है coronic plate और जो मदर की और होती है, वो है basal plate. So, chord का जो insertion होता है, वो कौन से plates होता है? Choronic plates होता है. और यह center या फिर near center से क्या होती है? Arise होती है, यहाँ से attach होती है. यह किसकी बात कर रहे हैं? Normal condition की बात. Battle dot placenta के अंदर क्या होता है? कि chord का जो insertion है, यह center से ना हो कि कहां से होता है? Margins है. Bat-like, जैसे कि बल्ला होता है, जिसमें जो bat का handle है, वो कहां होता है? Edge पे. तो उसी तरीकी से placenta की chord, यह कहां से arise हो रही है? edges है. जैसे कि यहाँ पे है placenta, तो अंदर की chord कहां से insert होगी? Margins है. और vessels इसी तरीकी से radiate होती भी. इस plate की edge तक जाएगी. So, यह कौन सी abnormalities कहलाती है? Battle door placenta. यानि chord का जो insertion है, वो कहां से होता है? Center से ना होके margin से हो रहा है. Normally center से. लेकिन इसके अंदर margin से chord arise हो रही है. वैसे तो इस margin से arise होने पर fetus के उपर कोई bad effect नहीं होता है. लेकिन अगर इसी type का placenta low line है, यानि lower segment में attached है, तो उस condition में क्या हो सकता है? Fetal part के pressure से, जो भी fetal का presenting part है, उसके pressure से ही chord क्या हो सकती है? Compress. जिससे कारण जो blood supply है, fetus तक क्या हो सकता है? Decrease. जिससे कारण fetus क्या हो सकता है? Anoxic. लेकिन अगर यह normally situated placenta है, तो उस condition में fetus के उपर इस type की abnormality की कारण को भी bad effect नहीं होता है. तो यह कौन सा variety होती है? Battle door placenta, यानि chord का insertion कहां से हो रहा है? center से ना होके margins है. दूसरी variety होती है, valamintus insertion of chord. इसके इंदर क्या होता है? यहाँ पे जिससे किसी placenta है, तो chord center से ना arise होके क्या होगी? distance से arise होगी. एक distance से arise होगी और जो vessels है, umbilical cord vessels, वह क्या करेगी? इस chord से release होके transversely run करते हुए chronic plate तक extend होगी. तो इस तरह के से chord जो है, valamintus insertion of chord के अंदर क्या होगी? यहाँ पे center या फिर near center या फिर margin से insert ना होके chord क्या होगी? दोर से arise हो रहा है. तो यह जो chord है, यह usually placenta के जरिए, membranes के जरिए attach होता है. fetal membrane के जरिए क्या होता है? attach होता है. like this. So, chord usually placenta से सीथे attach ना होके क्या हो रहा है? membrane से attach होगा. through the membrane, chord is attached with this placenta. So, membrane के अंदर ही यह vessels जो है वो radiate होगी और इस chord से branch off होके, इस coronic plate तक क्या होगी? extent. तो यहाँ पे हमने chord abnormality किस के basis पे देखी? chord insertion के basis पे. Normally, center से arise होता है और center से arise ना होके, अगर margin से है तो वह कौन सी variety है? battle dog. और अगर margin से भी नहीं है और slightly distance से arise होती है umbilical chord और membrane के जरिए इस placenta से attach होती है और vessel जो हो यहाँ से radiate होती हुई, coronic plate तक extend होती है तो यह कौन सी variety खिलाती है? valamintus insertion of chord और अगर इस type की variety अगर mother के अंदर होती है, chord abnormality और उसी की साथ में अगर इस type का placenta कहां पे attach है? lower segment में तो एक और condition हो सकती है वो क्या है? vasa previa क्या है vasa previa? कि अगर यह placenta low line है, lower segment में attach है तो क्या हो सकता है? presenting part के नीचे, here it is the presenting part that is the head of the fetus उस head of the fetus के नीचे क्या हो सकती है? यह transversely running vessels जिससे कारण क्या risk होने की chances रहते हैं? कि अगर labor के time पर यह membrane rupture हो जाती है तो उसे के साथ में क्या हो सकती है? vaginal bleeding भी हो सकती है by this tomb vessels तो ऐसी condition में even fetal death होने के chances भी ज्यादा रहता हैं तो यह condition क्या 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 आती है? vagabria यानि अगर placenta low line है तो क्या होगा? cord से arise होती ही जो vessels हैं जो कि transversely run कर रही है यह क्या हो सकती है? fetus के presenting part के सामने आ सकती है, नीचे के और आ सकती है, ठीक है? so at the time of labour, इसी fetal membrane के rupture के साथ में इन vessels के भी rupture होने की chances ज्यादा हो सकते हैं so ऐसी condition क्या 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 लाती है? vagabria यहाँ vagabria कब हो सकती है? जब valamantus insertion of cord है और इस type का cord अगर कहां है? lower segment में situated है तो उस condition में क्या हो सकता है? vagabria भी हो सकता है तो यहाँ पर थी cord abnormality on the basis of cord insertion इसके लावब क्योंची और abnormalities हो सकती है? लेंट of cord के बैसिस पे भी abnormalities हो सकती है और usually cord की umbilical cord की length होती है 30 से 100 cm ता और on average 50 to 60 cm long होती है तो long यानि more than 100 but it can be up to 300 cm कितनी और जदा length हो सकती है? long cord it may be up to 300 cm long cord lengthening की करण क्या chances हो सकते है? fetus के उपर कि there will be entanglement यानि cord around the body और cord around the neck quad क्या कर सकती है? lending cord body को या फिर neck के round क्या कर सकती है? यह round create कर सकती है और उसकी कारण क्या हो सकता है? presenting part के descent होने में difficulty हो सकती है आप externally cephalic version नहीं कर सकता है यानि favorable pole जो होता है उसे आप lower segment में लेके नहीं आ सकता है क्योंकि cord जो है वो fetus के round completely entangled है और कई बार lending cord के कारण क्या हो सकता है true not भी बन सकती है but it is the rare one और कभी कबार long cord के साथ में क्या abnormalities देखने को मिल सकती है? cord prolapse यानि presenting part से पहले आपको क्या feel हो रहा है? cord तो cord prolapse हो सकता है और अगर cord prolapse है तो उस condition में क्या होगा? presenting part के pressure के कारण वो cord क्या हो सकती है? Compress और अगर cord compress हो रही है तो blood supply fetus क्या हो सकता है? decrease जिसे कारण fetus क्या हो सकता है? enopsic तो अगर cord lengthy है यानि 300 cm तक long है तो उस condition में क्या हो सकता है? कि ये body के around fetal movement के साथ में क्या हो सकती है? कि fetus को completely encircle कर सकती है, entangle हो सकती है, around the most commonly neck के around होती है बट body के किसी part के around भी क्या हो सकती है? entangle may be the abdomen, may be the legs, but more commonly कहां दिखता है? neck के around entanglement common होता है और दूसरी anomaly ही हो सकती है इसके साथ में कि cord prolapse हो सकती है false note भी देखने को मिल सकती है but false note यानि real में कोई note या guitar नहीं बन रही है whereas in vessels में क्या हो रहा है? there is a collection of wattens jelly umbilical cord में क्या हो रहा है? vessels के around क्या हो सकता है? wattens jelly का collection usually भी present होती ही wattens jelly जो के vessels को सभी और से surround करती है उन्हें protect करती है but अगर कहीं पर इस wattens jelly का collection हो जाता है एक ही जोगे पर accumulate हो जाती है और अगर wattens jelly नहीं है तो हो सकता है कि कोई vessels ही या पर kink हो चुकी है bend हो चुकी है या पर मुड़ चुकी है तो उसी कारण भी slide क्या दिख सकता है? elevation और यह ऐसा perception दे सकता है कि यहां पर क्या है? एक note है but it is not a real one इसलिए यह से क्या कहता है? false note तो एक है length के basis पे long quad और दूसरी anomaly हो सकती है short quad short नाम से समझ में आ रहा है कि amoletal quad की length है normal length से क्या है? comparatively shorter short quad और ऐसी condition में क्या हो सकता है? कि अगर quad short है तो there is a chance of premature separation of placenta placenta के पहले से ही separate होने के chances बढ़ जाता है क्योंकि fetal movement के साथ में quad क्या होता है? pull तो premature separation यानि abruptio placenta के chances बढ़ जाता है और ऐसी condition यानि short quad के साथ में आप fetus को आप move नहीं कर सकता है क्योंकि ऐसी condition में fetus decent नहीं हो पाता है engagement में difficulty होती है तो decent नहीं होता है presenting part engaged नहीं हो पाता है तो labor क्या हो जाता है? prolonged तो उसी के साथ में क्या है? कि अगर आप उसे favorable pole पे लेकर आने की कोशिश करते है क्योंकि mal presentation उनमें ज्यादा देखने को मिलता है तो mal presentation ने अगर उसे आप favorable pole पे लाने की कुशिश करते हैं तो वह आप नहीं कर सकते हैं यानि external version नहीं कर सकते हैं क्योंकि cord is short और अगर आप vigorously ऐसा करेंगे तो there may be a chance of abruption, premature separation of placenta की chances बढ़ जाते हैं तो length के basis पे cord abnormalities कौन सी है long cord यानि उसकी लंबाई up to 300 cm तक हो सकती है normal length के comparison में और short cord यानि length सबसे कम यानि 20 cm से भी कम हो सकती है 20 cm भी हो सकती है तो वो कहलाती है short cord और तीसरी टाइप के जो variety है abnormalities के अंदर वो क्या है on the basis of number of vessels तो vessels की counting के basis पे भी abnormalities देखनों को मिलती है बट यह वाली variety सबसे rarest होती है normally umbilical cord के अंदर 3 vessels होती है normally 3 vessels यानि 2 arteries और 1 vein 2 arteries और 1 vein होती है 3 vessels होती है in a normal cord single umbilical आर्टरी कौनसी anomaly है single umbilical artery जिसमें only 2 vessels होती है एक artery और 1 vein यानि इस condition में क्या हो रहा है एक artery जो है वो क्या हो चुकी है atrophid और उस atrophid होने की कारण यहां पर उनली कितनी remain रह रही है 1 artery तो इस type की जो condition है single umbilical artery यह condition that is identical twins जो twin pregnancy होती है उनमें होने के chances जादा रहता है और अगर एक woman diabetic है या फिर epileptic है या फिर उसके अंदर oligohydromnios है या polyhydromnios है तो उन condition में इस type के chances quad anomaly होने के chances जादा रहता है और ऐसे fetuses के अंदर congenital malformations भी जादा रहता है exact cause जो है इसका unknown है so single umbilical artery यह क्या है कि normal three vessels है लेकिन उस three vessels में से two arteries के अंदर से एक artery क्या हो चुकी है atrophic जिसे कारण only one artery single artery और क्या होगी one vein तो यानि all together एक quad के अंदर only क्या present है दो ही vessel present है तो यह है number of vessels की basis में variation four vessels anomaly भी होती है जिसके अंदर three की बज़ाए क्या हो जाएगा four vessels present होगी four है यानि two artery और two vein usually भी initially embryonic development में भी fetus के अंदर कितनी vessels होती है four two arteries and two vein लेकिन one vein जो होती ही वो क्या हो जाती है लेकिन अगर वो vein disappear ना हो और अगर वो continued रहे तो हो सकता है कि ऐसे amylical cord के अंदर कितनी vessels present रहे till birth that is four vessels सो यहां पर हमने chord abnormalities के बारे में देखा on the basis of chord insertion कौन सी है battle door यानि chord जो है वो कहां से arise हो रही है margins है valimentous insertion of chord चैनि chord distance से arise हो रही है और जो vessel से transversely run करती भी through the membrane directly कहां attach हो रही है placenta के coronic plate पह है और जब ऐसा होता है तो उसके साथ में vasa previa होने के chances जादा रहते हैं अगर same type of placental abnormality chord abnormality है और अगर इस type के abnormality के साथ में placenta अगर low lying है तो उसके साथ में कौन सी और condition हो सकती है vasa previa तो यह थी chord abnormalities on the basis of insertion इसके लावा में ने बताय था abnormalities on the basis of length of chord तो यह को थी long chord एक है short chord और abnormalities on the basis of number of vessels three vessels normally है अगर only two vessels होगी यानि only एक ही artery है तो उस condition में क्या है single umbilical artery anomaly और अगर four vessels है because यहाँपे क्या है जो vein है one vein वो disappearing यहाँपे नहीं हुई है तो उस condition में कौन सी anomaly हो सकती है four vessel anomaly तो यहाँपे इस वीडियो के जरी हमने देखा chord abnormalities के बारे में on the basis of chord insertion length of chord as well as the number of vessels Thank you